प्रिय पुष्पों में हैं मदार का पुष्प और भगवान नारायन के प्रिय पुष्पों में हैं मंदार का पुष्प मंदार अर्थात हार संगार का पुष्प जिसकी ओरेंज डंडी होती है और वाइट कलर का पुष्प होता है चोटा सा पुष्प होता है उसको तुलसी पत्र के साथ में यदि भगवान नारायन को समर्पित किया जावे तो भगवान नारायन की विशेश क्रपा प्राप्त हो बहुत प्रिय होता है भगवान शीव जी को आकड़ा नीले वर्ण का भी होता है और सफेद वर्ण का भी होता है सफेद वर्ण का जो आकड़ा होता है भगवान गणपती को भी अतिप्रिय होता है कहते हैं कि आकड़े के ब्रक्ष में गणपती का वास होता है उसकी जड़ में से गणपती का स्वरूप निकलता है पुराने आकड़े में से उसका फूजन से सिद्धी प्राप्त होती है अभी हम बात कर रहे हैं पुष्प की आकड़े का पुष्प चड़ाने से भगवान शिव स्रावन में चड़ाने वाले को मनो वांचित पल की प्राप्ती कराते हैं आकड़ा धतूरा और बिल्वपत्रियदी एक साथ चड़ाये जाता है भगवान शिव जी को तो भगवान शिव भक्त की हर मनो कामना पूर्ण करन और मदार का पुष्प भगवान नारायन को कार्तिक मास में चड़ता है तो दोनों पुष्प भगवान शिवजी को और दोनों पुष्प भगवान नारायन को चड़ाई जाते हैं लेकिन समय समय के फेर पे उचित समय पर उचित पुष्प चड़ाने से भगवान प्रसन्न ह नहीं होते हैं, जै इस्तरी कुष्टा